नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोगों ने बहुत ही बेहतर तरीके से 29 नवंबर को एग्जाम दिया होगा Bihar SI Mains का, और आप सभी लोग सोच रहे होंगे क्या मैंने जितना क्वेश्चन सही किया है क्या मैं सिलेक्शन ले पाऊंगा Bihar daroga Mains में, क्या मैं आगे का फिजिकल का तैयारी करना शुरू कर दूं या फिर अभी कुछ रुकूं। देखिए यही आपके अंदर या फिर सबके अंदर यही प्रॉब्लम अभी है, ठीक है। सभी लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर अपना कटअप बना के बताइए ताकि हम लोग अपना डिसाइड कर पाएँ कि अगर मैंने 60 क्वेश्चन सही किया है या फिर 70 क्वेश्चन सही किया है तो एक अनुमान लगा लें कि क्या मैं फिजिकल की तैयारी शुरू कर दूं या फिर आगे Bihar SI जो न्यू वैकेंसी आया है उसमें तैयारी में लग जाऊँ। तो यही सब आप सभी लोग को बताया जाएगा। आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया है, रात भर जाग करके कई दिनों तक आप लोगों ने बहुत ही मेहनत तरीके से बहुत ही मेहनत किया है, बहुत ही बेहतर तरीके से किस बार सिलेक्शन लेना है। देखिए सिलेक्शन मिलेगा, आप एकदम निश्चिंत रहिए। आपका जो पेपर गया है बहुत ही बेस्ट तरीके से गया है, ठीक है, सिलेक्शन मिलेगा। लड़का हो चाहे लड़की हो, मेहनत सभी ने इक्वल किया है तो सिलेक्शन मिलेगा। अब बात करेंगे हम यहाँ पे कि Bihar SI mains cut off, ठीक है, आप कटअप को ध्यान में रख के आप सभी लोग को यहाँ पे बताया जाएगा। मेरा अनुमान है कि अगर आप इतना क्वेश्चन या फिर इतना नंबर लाते हैं तो आपको मैं आ, फिजिकल में कोई रोक नहीं पाएगा, आपको फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर देना चाहिए। तो अभी क्या है कि ये शॉर्ट में वीडियो बनाया जाएगा फिलहाल में, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आ पाएगा। और जिसका नंबर इतना नहीं आता है उसके लिए भी मैं बताऊंगा कि आखिर वो क्या करेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे हम मेल कैटेगरी के वालों, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेल हम लिख देते हैं, ठीक है। मेल कैटेगरी के बारे में देखेंगे, जनरल कैटेगरी जो है, जो मेल है जनरल कैटेगरी में है, तो देखिए अगर उन्होंने 140 नंबर लाया है अपने एग्जाम में, अपने एग्जाम पेपर में, यानी आ, देखा जाए 140 या फिर 142, ठीक है, तो अगर देखा जाए 70 से लेकर के 71 क्वेश्चन सही हुआ है उनका, मेल का बात करेंगे, लड़कों का जनरल कैटेगरी का, तो वो लोग एकदम निश्चिंत रहे, वो सेफ हैं। वो जो सीट है ना, उनके सीट से कोई उनको हटा नहीं पाएगा, ये ध्यान में रखिएगा। ये कटअप देखिएगा, यही कटअप आपका आएगा जो अभी ऑफिशियल साइट पे जब लॉन्च करेगा ऑफिशियल, यही कटअप मेरे हिसाब से इतना ही आना चाहिए। अब बात करेंगे हम बीसी कैटेगरी का, तो बीसी कैटेगरी में क्या है कि अगर 136 नंबर आता है बीसी कैटेगरी का तो वो लोग भी सेफ हैं, वो लोग वो लोग अपना फिजिकल का तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि ज़्यादा समय नहीं मिलेगा आपका फिजिकल का, ठीक है। मेरे हिसाब से एक या डेढ़ महीने या फिर दो महीने के आ, मतलब कुछ दिनों बाद तो हो सके तो आपका Cut off जारी कर दिया जाएगा, उसके बाद रिजल्ट भी आ जाएगा। उसके बाद आप सभी लोग का मान के चलिए फिजिकल में थोड़ा समय है, लेकिन शुरू कर देना चाहिए। ठंडी है ना, थोड़ा बहुत आपको धीरे धीरे रेगुलर रहेंगे तो आपको बेहतर होगा। बात करेंगे हम यहाँ पे E W E B S, E B S में अगर 130 नंबर है तो वो लोग भी अपना तैयारी कर दें। अगर डब्ल्यू बी सी का नब्बे नब्बे क्या बोलते हैं नब्बे नंबर आ रहा है उनका, तो वो लोग भी अपना तैयारी शुरू कर देंगे, ठीक है। बात करेंगे एससी कैटेगरी का, तो अगर उनका 120 नंबर आ रहा है तो वो लोग भी अपना तैयारी शुरू कर दे। अगर बात करें एसटी कैटेगरी का तो उन्होंने अगर 130 नंबर लाया है तो वो भी सही कर देंगे। और बात करेंगे एफडब्ल्यूएस तो 130, और बाकी आप सभी लोग देखिएगा। देखिए ये जो अभी मैंने बताया है ये लड़कों का है, ठीक है, कैटेगरी ऊपर लिखा गया है, ये आपका नंबर लिखा गया है। अब बात करेंगे फीमेल, ये ध्यान में रखिएगा मेरे भाई और मेरे जो यहाँ पे लड़के हैं। देखिए सिलेक्शन कम नंबर रहेगा तो लड़कियां ले ही लेंगी, आपको ये ध्यान में रखना है। कंपटीशन आपको लड़कियों से करना है क्योंकि यही सीट निकाल के ले जाएंगी आपका, ठीक है। देखिए गलत मत समझिएगा आप सभी लोग, यहाँ पे देखिए लड़कियों का कटअप कम ही जाता ही है, ठीक है। इसीलिए मैं आप लड़कियों से बोलता हूं कि आप लोग मेहनत थोड़ा भी करेंगी तो आपको सिलेक्शन वर्दी लेने में कोई रोक नहीं पाएगा। देखिए दिक्कत होता क्या है, लड़कों पे होता है। देखिए यहाँ पर इकसठ क्वेश्चन, एक सेकेंड, यहाँ पे देखिए छप्पन क्वेश्चन पे यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं जनरल कैटेगरी का लड़कियों का सिलेक्शन हो रहा है। और यहाँ पे देखिए इकहत्तर से बहत्तर कितना क्वेश्चन का डिफरेंट हो जा रहा है। देखिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चन का डिफरेंट हो जा रहा है। तो चांस किसका बन रहा है, लड़कियों का चांस ज़्यादा बन रहा है। तो यही आपको ध्यान में रखना है। मैं कई बार आपको बताया था कि अगर लड़कियां थोड़ा सा भी मेहनत करेंगी तो उनको वर्दी लेने से कोई रोक नहीं पाएगा। और देखिए 105 अगर बीसी कैटेगरी का है लड़कियों का तो 100 नंबर, 105 नंबर आया तो वो लोग भी अपना सेफ हैं। और E B S, E B C, E B C का अगर 80 नंबर आया है तो वो लोग भी सेफ है। बात करेंगे डब्ल्यू बी सी तो इसमें दिया नहीं है। एस सी का देखा जाए तो एस सी का अगर 70 नंबर आता है तो लड़कियों का वो भी सेफ है। एस टी का बात करें तो 90, और बात करेंगे एफ डब्ल्यू एस एक सौ, यहाँ पे 100 है, ठीक है, यहाँ पे 100 दिया गया है। तो टोटल आउट ऑफ देखा जाए तो मेल का मेरे हिसाब से इतना ही कटअप होना चाहिए, लड़कों हो चाहे लड़कियां हैं। आपका कैटेगरी ऊपर दिया गया है, आपको देखना है। अब आप सभी लोगों से मैं बात करूंगा, अब मैं आप सभी लोगों से बात करूंगा कि देखिए इतना जिसका आया है वो तो फिजिकल तैयारी करेंगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए टोटल पचास हज़ार यहाँ पे परीक्षा में भाग लिए थे, यानी परीक्षा दिए थे, ठीक है। इसमें सिलेक्शन कितना देना है, लमसम देखा जाए तो पंद्रह हज़ार यहाँ पे लड़का और लड़कियों को मिला करके पैंतीस हज़ार कहाँ जाएंगे आप ही बताइए। यहाँ पे पैंतीस हज़ार बच्चे कहाँ पे जाएंगे, इनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा तो इनको भी तो दुख होगा कि यार मेरे, मैं भी तो तैयारी किया था लेकिन मेरा कमी कहाँ था। यही मैं आपको क्लियर करूँगा कि अगर आपका सिलेक्शन इसमें नहीं हो पाता है तो आप सभी लोग आज से और अभी से तुरंत बिहार एसआई जो अभी आ, Bihar SI न्यू वैकेंसी जो अभी आई है, आपने फॉर्म भरा होगा, उसका तैयारी आज से और अभी से तुरंत शुरू करना है। सभी को पता होना चाहिए कि बिहार एसआई पीटी का जो अभी न्यू वैकेंसी है वो इसका एग्जाम डेट क्लियर कर दिया गया है 14 फरवरी 2021, यानी देखा जाए तो आपका यहाँ पे उनहत्तर से 70 दिन ही बचता है, यानी दो महीना लमसम 10 दिन।
दो महीना दस दिन आपका यहाँ पे समय बचता है, तो आपको तैयारी किस तरीके से करना है, रणनीति क्या होना चाहिए। देखिए रणनीति जब तक नहीं बनाएंगे, एक होता है ना कि जब कोई युद्ध लड़ने जाता है तो आप सभी लोग अभी युद्ध ही लड़ रहे हैं, क्योंकि कई लाख यहाँ पे बच्चे यहाँ पे फार्म भरे हुए हैं, वो लोग परीक्षा भरेंगे, मतलब परीक्षा में बैठेंगे। तो आपको एक सीट लेना है, सीट है मतलब देखा जाए बाईस तेईस सौ है, कई लाख भरेंगे तो एक युद्ध ही हुआ ना। तो आप अपने युद्ध में लड़ेंगे, जीतेंगे, एक सीट को आपको छीनना है, छीन कर लेना है, यही युद्ध होता है। तो युद्ध में करना क्या है कि आपको अपना बुक को ध्यान में रखना है, कौन कौन से बुक से पढ़ना है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन ध्यान में रखना है, कौन छोड़ना है, कौन बेहतर तरीके से पढ़ना है, यही मैं आपको बताऊंगा। अभी क्या है कि नॉर्मल मैं कटअप बता दे रहा हूँ, उसके बाद आपका स्ट्रेटेजी आएगा बेस्ट तरीके से, एकदम जान लगा देना है। Bihar SI PT का क्वालिफाई मैं कराऊंगा डेली बेस पे, एक दिन में दो प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ। सभी को पता ही होगा, जो लोग चैनल से जुड़े हैं सभी को पता होगा कि मैं एक दिन में दो प्रैक्टिस सेट, यानी मेरे चैनल पे प्रैक्टिस सेट का भरमार है। आप कोई भी एग्जाम मेरे पॉसिबल है, मतलब मेरे हिसाब से अगर बुक मिल जाता है तो मैं उसको तुरंत शुरू कर भी देता हूं, ठीक है, आपको पता होगा। तो बस यही था नॉर्मल वीडियो, एक छोटा सा बनाया था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो लोग भी अपना कटअप के हिसाब से देख के अपना तैयारी करना शुरू कर दें, नहीं तो अपना पीटी का वैकेंसी अभी न्यू पड़ी हुई है। तो चलिए दोस्तों, अब नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।